आज हम कराएंगे आपको Prakshepiya PROJECTILE। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और इससे एक या दो क्वेश्चन TGT PGT दोनों में पूछे जाते हैं। और क्वेश्चन बड़ा आसान होता है, बस हमें उसके फॉर्मूले याद होने चाहिए। तो फॉर्मूले हमें तभी याद रहेंगे जब उसका कंसेप्ट हमें क्लियर होगा। तो मैं आज इस चैप्टर का आपका बेसिक कंसेप्ट क्लियर करूंगा, जिससे आपके फॉर्मूले आसानी से याद हो जाएं और फॉर्मूले याद होने के बाद आप क्वेश्चन को आसानी से कर सको। मैं SP SAINI, आपका हमारे इस चैनल पर स्वागत है। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। सबसे पहले हमें मालूम होना चाहिए कि Prakshepiya PROJECTILE क्या होता है। तो इसे समझने के लिए देखिए मैं यहाँ पे एक चित्र बनाऊंगा, उसकी हेल्प से जितने भी पॉइंट आपको सामने ये लिखे दिखाई दे रहे हैं ये सारे क्लियर होने चाहिए। ठीक है, तो देखिए प्रक्षेप से मतलब क्या होता है, जब हम किसी पिंड को हवा में फेंकते हैं और हवा में फेंकने पर उसके द्वारा जो पाथ बनता है उसे हम प्रक्षेपीय पथ कहते हैं, और जिस पिंड को फेंका जाता है उसे हम कहते हैं प्रक्षेप्य। तो देखिए कुछ इस तरह से मान लीजिए ओ से कोई पिंड फेंका जाता है और ऊर्ध्वाधर दिशा से भिन्न दिशा में अगर हम फेंकें तो इसके द्वारा कुछ इस तरह का पाथ बन जाएगा ऐसे। तो जिस पॉइंट से फेंका जाता है उसे हम बोलते हैं प्रक्षेप बिंदु, पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन। यानी जिस पॉइंट से हम किसी पिंड को फेंकते हैं वो कहलाता है पॉइंट ऑफ प्रोजेक्शन। और प्रक्षेप क्या कहलाता है, जब किसी पिंड को ऊर्ध्वाधर दिशा से भिन्न दिशा में हम फेंकते हैं तो जो पाथ बनता है उसे हम प्रक्षेप्य पथ और पिंड को हम प्रक्षेप्य बोलते हैं। और मान लीजिए जो पिंड फेंका गया उसका जो प्रारंभिक वेग है वो यू है, तो इसे हम बोलते हैं प्रक्षेप वेग। क्या बोलेंगे इसको? प्रक्षेप वेग, वेलोसिटी ऑफ प्रोजेक्शन। और जिस एंगल पर ये पिंड फेंका गया, किसी कोण पर फेंका गया होगा, तो उस एंगल को हम बोलते हैं प्रक्षेप कोण। प्रक्षेप पथ क्या होता है देखिए, और गति के दौरान जितनी भी ये क्षैतिज दूरी तय करता है, देखिए यहाँ से ये वाला जो जो वक्राकार पाथ होता है इसे बोलते हैं हम प्रक्षेप्य पथ। यानी कि जितनी देर हवा में रहता है और हवा में रहने के दौरान जो पाथ बनता है उस रास्ते को हम बोलते हैं प्रक्षेप पथ। और एक होता है इसमें परास। परास क्या होता है, जितनी दूर जाके गिरता है, जैसे मान लीजिए ओ से फेंका और ए पे जाके गिरा, तो ओ से ए तक की जो डिस्टेंस होगी वो परास कहलाती है, रेंज कहलाती है, इसे हम आर से डिनोट करते हैं। उसके बाद है उड्डयन काल, और जितनी देर ये हवा में रहता है, ओ से ए तक हवा में जितनी देर रहेगा उस समय को हम कहते हैं उड्डयन काल, और इसे हम लिखते हैं कैपिटल टी से। इसके बाद शीर्ष, मैक्सिमम हाइट, यानी कि जब हम किसी पिंड को ऊर्ध्वाधर दिशा से भिन्न दिशा में फेंकते हैं और जितनी मैक्सिमम हाइट तक ये जा सकता है उस हाइट के उस पॉइंट को हम बोलते हैं वर्टेक्स। यानी कि ये वाला जो पॉइंट होता है वो कहलाता है वर्टेक्स। और यहाँ से मैक्सिमम हाइट से क्षैतिज जो दूरी होती है, क्षैतिज से दूरी, ऊर्ध्वाधर दूरी जो होगी ये वाली, इसे कहते हैं महत्तम ऊंचाई, यानी मैक्सिमम हाइट।
तो जब किसी पिंड को ऊर्ध्वाधर दिशा से भिन्न दिशा में फेंका जाता है तो उसके द्वारा जो पाथ बनता है उसे प्रक्षेप्य पथ, और पिंड को प्रक्षेप्य जितनी देर हवा में रहता है उसे उड्डयन काल, और मैक्सिमम हाइट तक जो जाता है उसे महत्तम हाइट, और महत्तम बिंदु को शीर्ष, और जितनी दूरी क्षैतिज दूरी तय करता है उसे हम परास कहते हैं। जिस कोण पर फेंकते हैं उसे हम प्रक्षेपण कोण, और जिस वेग से फेंकते हैं उसे हम प्रक्षेप वेग कहते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं कुछ और बातें आपको बताना चाहूँगा। देखिए जब ये यू वेग से फेंका गया है तो यहाँ पर अगर हम इसके इसे घटकों में वियोजित करें तो इसका जो क्षैतिज वियोजित भाग होगा वो होगा you cos alpha, और जो ऊर्ध्वाधर वियोजित भाग होगा वो होगा you sine alpha. तो यहाँ पे हम एक बात बता दें कि क्षैतिज दिशा में जो है you cos alpha, क्षैतिज दिशा में जो त्वरण होता है एफ होता है वो जीरो होता है, जिस वजह से क्षैतिज वेग अपरिवर्तित रहता है। यानी कि कहीं भी आप लें इस गति के दौरान कहीं भी कोई भी गति लें तो क्षैतिज वेग जो रहेगा वो हमेशा you cos alpha रहेगा। लेकिन जब ऊर्ध्वाधर दिशा में गति करता है तो त्वरण एफ के स्थान पे माइनस जी का प्रयोग किया जाएगा, इसलिए ऊर्ध्वाधर दिशा में जो वेग होगा वो समय के साथ बदलता रहेगा। जैसे मान लीजिए ओ से यहाँ पर ये बी पे आ जाता है कुछ समय बाद, और यहाँ पर क्या होगा, जो इसका क्षैतिज वेग तो यही रहेगा जो यहाँ पर है। मान लीजिए यहाँ पर जो वेग है वो बी हो जाता है, तो यहाँ पे ये वाला और ये वाला जो क्षैतिज वेग सेम रहेगा, लेकिन यहाँ पे जो ऊर्ध्वाधर वेग होगा वो परिवर्तित हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसको थोड़ा और आगे वाले पेज पर बताते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये थ्योरी जो मैंने अभी आपको बताई थी उसी से रिलेट ये थ्योरी है। क्या है, यदि किसी प्रक्षेप का वेग u, प्रक्षेप कोण अल्फा और कोण से प्रक्षेप वेग u के क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटक क्रमशः u cos alpha और u sin alpha होंगे। हमें यहाँ याद रखना है क्या, देखिए प्रारंभिक क्षैतिज वेग क्या हुआ u cos alpha, और जो त्वरण होगा वो जीरो होगा, ठीक है। और प्रारंभिक ऊर्ध्वाधर वेग u sin alpha और त्वरण कितना होगा माइनस जी, यानी ऊर्ध्वाधर दिशा में ही त्वरण इसका चेंज होगा, क्षैतिज दिशा में जो त्वरण होगा वो जीरो होगा, क्योंकि क्षैतिज दिशा में जो वेग है वो अपरिवर्तित रहेगा। अब ऐसा क्यों होता है, देखिए यहाँ पे ये थ्योरी लिखी है, आप इसको वीडियो को पॉज करके इसको पढ़ लें, इससे आपको थोड़ी सी जानकारी हो जाएगी। देखिए ये थ्योरी भी आप पढ़ लीजिए, ये भी आपके लिए काम की है, इस वीडियो को पॉज करके पढ़ लें, काम आएगी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। तो यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट है, दिए हुए समय के पश्चात पिंड का वेग और दिशा ज्ञात करनी। यानी कोई हमें समय दिया हो और उसके पश्चात हमें उसका वेग निकालना हो, यानी पाँच सेकंड बाद, और उसकी दिशा निकालनी हो तो कैसे निकालेंगे। जैसा कि मैंने अभी बताया था कि अगर हम किसी पिंड को यू वेग से फेंकते हैं और उसका जो प्रक्षेप कोण है वो अल्फा है, तो क्षैतिज वियोजी भाग हो जाता है you cos alpha और ऊर्ध्वाधर वियोजी भाग हो जाता है you sine alpha. मान लीजिए टी समय पश्चात बिंदु पी पे आ गए, यहाँ पे पी पे आने पर इसका जो वेग यू से हो बढ़कर हो गया बी, और जो दिशा है वो पहले अल्फा थी फिर हो गई थीटा, तो अब इसका क्षैतिज वियोजी भाग हो जाएगा we cos theta और ऊर्ध्वाधर वियोजी भाग हो जाएगा we sine theta. अब चूंकि हम जानते हैं क्षैतिज वियोजित भाग अपरिवर्तित रहता है, यानी कि बी कोस थीटा बराबर हो जाएगा you cos alpha. देखिए एक समीकरण यहाँ से आ जाएगी और ऊर्ध्वाधर दिशा में प्रारंभिक वेग ये हो जाएगा, अंतिम वेग ये हो जाएगा। और हम चूंकि समय निकालना है तो समय वाली इक्वेशन लगा देंगे, कौन सी, v is equal to U minus के जी टी से। तो v के स्थान पे लिखेंगे v sine theta, u के स्थान पे u sine alpha minus के जी टी, ठीक है। अब हमें क्या निकालना, समय निकालना। तो समय निकालने के लिए क्या करेंगे, देखिए इसमें से थीटा गायब करेंगे। थीटा कैसे गायब होगा, अगर हम इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को वर्क करके जोड़ दें, स्क्वायरिंग एंड एडिंग, तो इसे सॉल्व करेंगे तो देखिए ये आ जाएगा। तो ये होगा दिए गए समय पश्चात पिंड का वेग। अगर हमें इसकी दिशा निकालनी है तो क्या करना है, इस दो को एक से डिवाइड कर देंगे, टू डिवाइडेड बाई फर्स्ट, तो हमें क्या है, इसकी दिशा निकल के आ जाएगी। तो ये फॉर्मूला आप याद रख लीजिए। दिए गए समय पश्चात पिंड का वेग हो जाएगा U square minus two U G T sine alpha plus के जी स्क्वायर टी स्क्वायर। और इसकी आपको दिशा निकालनी है तो दूसरी इक्वेशन को फर्स्ट इक्वेशन से डिवाइड कर देंगे। इसको हम डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, देखिए वी से we cancel होगा, साइन अपॉन कोस टेन, और ये फॉर्मूला हो जाएगा u sine alpha minus g t upon u cos alpha. तो ये है दिए गए समय पश्चात पिंड का वेग और दिशा। तो ये दो फॉर्मूले हो गए, एक ये हो गया दिए गए समय पश्चात पिंड का वेग और ये हो गया दिए गए समय पश्चात पिंड की दिशा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। देखिए पहला था दिए गए समय पश्चात पिंड का वेग और दिशा, अब है दी गई ऊंचाई पर। तो ये ध्यान है दी गई ऊंचाई पर, पहले क्या था दिए गए समय पर, तो इक्वेशन चेंज होनी है, बाकी तरीका बिल्कुल सेम वही रहेगा। यहाँ से ओ से कोई कण ओ अल्फा कोण पर फेंक गया, इसका क्षैतिज वियोजी भाग हो जाएगा you cos alpha और ऊर्ध्वाधर वियोजी भाग हो जाएगा you sine alpha. और एच ऊंचाई पर इसका वेग अगर v है तो क्षैतिज वियोजी भाग हो जाएगा v cos theta और ऊर्ध्वाधर वियोजी भाग हो जाएगा इसका v sine theta. ऐसे यहाँ पर हो जाएगा ये u cos alpha और यहाँ पे u sine alpha, ठीक है। अब क्या करना है, देखिए चूंकि क्षैतिज दिशा में तो वेग अपरिवर्तित रहता है तो v cos theta is equal to हो जाएगा u sine alpha. ऊर्ध्वाधर दिशा में समय की जगह अब हमने ये वाला इक्वेशन लगाई v square is equal to U square minus के टू जी एच सी। V के स्थान पे v sine theta use किया, u के स्थान पे u sine alpha, ठीक। अब हमें क्या निकालना, दिशा निकालनी। तो दिशा निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए इक्वेशन दो में एक का वर्ग करके जोड़ देंगे, क्यों, क्योंकि जिससे एंगल गायब हो जाए। तो वर्ग करके जोड़ जोड़ेंगे तो यहाँ से एंगल गायब हो जाएगा, तो दिशा आ गई v is equal to U square minus के टू जी एच। तो दिए गई ऊंचाई पर उसका वेग कितना हो जाएगा, you square minus के टू जी एच। और दिशा निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसका वर्गमूल लेके एक दो, दो का वर्गमूल लेके स्क्वायर रूट लेके एक से डिवाइड करना पड़ेगा। जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो देखिए ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा दिशा U square sine square alpha minus two g h upon U cos alpha. तो ये है दी गई ऊंचाई पर पिंड की दिशा, और ये क्या है, दी गई ऊंचाई पर पिंड का वेग। इससे पहले क्या था, ये दिए गए समय पर पिंड का वेग और दिशा, ठीक। तो ये फॉर्मूले कम ही यूज होते हैं, अब जो आने वाले फॉर्मूले अब जो बताने वाला हूँ ये फॉर्मूले ज़्यादा यूज होंगे।
देखिए ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, PRAKSHEPY की महत्तम ऊंचाई। महत्तम ऊंचाई का फॉर्मूला होता है U square sine square alpha upon two G. अब देखिए इसको थोड़ा मैं समझा देता हूँ। जब कोई पिंड किसी ऊर्ध्वाधर दिशा में, ऊर्ध्वाधर दिशा से भिन्न दिशा में फेंकेंगे तो इस तरह से होगा। मान लीजिए PRAKSHEPY क्या यू है, इसका अल्फा तो क्षैतिज वियोजी भाग हो जाएगा इसका you cos alpha, और ऊर्ध्वाधर वियोजित भाग हो जाएगा you sine alpha. और उसके बाद महत्तम हाइट, महत्तम ऊंचाई कहाँ पर होती है, जब इसका ऊर्ध्वाधर जो वेग है वो शून्य हो जाए, लेकिन क्षैतिज वेग वही रहेगा जो यहाँ पर है you cos alpha. ठीक है, तो अब हमें क्या निकालना, इसकी महत्तम ऊंचाई निकालनी है। तो महत्तम हाइट हमने मान ली कैपिटल एच, तो यू के स्थान पे काम करेगा you sine alpha, we के स्थान पे काम करेगा जीरो। तो फॉर्मूला लगा देंगे V square U square plus के टू एफ एस सी। तो वी तो हो जाएगा जीरो, क्योंकि महत्तम ऊंचाई जब होती है तो उसका ऊर्ध्वाधर वियोजित भाग जो हो जाएगा वो शून्य हो जाएगा। महत्तम ऊंचाई पर ऊर्ध्वाधर वियोजित भाग शून्य क्यों हो जाएगा ऊर्ध्वाधर वियोजित भाग शून्य, क्योंकि वहां पर जाके उसकी ऊर्ध्वाधर दिशा में जो वेलोसिटी है वो जीरो हो जाएगी, वेग शून्य हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए जीरो है, यू के स्थान पे you sine alpha, जी और एच के स्थान पर कैपिटल एच, प्रूफ हो, ये हो जाएगा। अब इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। देखिए नेक्स्ट है इसमें उड्डयन काल, टाइम ऑफ फ्लाइट। ये क्या होता है, कोई पिंड जितने समय हवा में रहता है उसे हम उड्डयन काल कहते हैं। तो हवा में जो रहा पिंड वो यहाँ से मैक्सिमम ऊंचाई तक जाने में और फिर मैक्सिमम ऊंचाई से फिर नीचे भूमि तक आने में, ये टोटल समय जितना आपको ग्राफ दिखाई दे रहा है, ये पाथ दिखाई दे रहा है, इसमें जितना भी समय लगेगा उसे कहते हैं उड्डयन काल। तो हम जानते हैं कि कोई पिंड जितना समय महत्तम ऊंचाई तक जाने में लेता है उतना ही समय महत्तम ऊंचाई से वापस आने में लेता है। यानी कि ओ से यहाँ ए तक जितना समय लेगा उतना ही ए से लेके बी तक समय लेगा। तो ओ से ए तक का समय निकाल लेंगे और उसे हम डबल कर दें तो उड्डयन काल मालूम हो जाएगा। तो इसके लिए हम ये फॉर्मूला लगाएंगे v is equal to U minus G T से। तो गति ऊर्ध्वाधर दिशा में लेंगे, अंतिम वेग जीरो हो जाएगा और यू के स्थान पर आएगा u cos alpha, u cos alpha, और जी के स्थान पे जी रहेगा, टी के स्थान पे टी। तो टी यहाँ से निकालेंगे तो टी बराबर आ जाएगा u cos alpha upon g. और इसलिए उड्डयन काल, उड्डयन काल को हम कैपिटल टी से डिनोट करते हैं। तो उड्डयन काल क्या हो जाएगा टू टी, यानी कि टी is equal to हो जाएगा टू, ये फॉर्मूला इसको याद कर लीजिए आप, टू you, अच्छा ये साइन हुआ यहाँ पे कोस अल्फा की जगह क्या आएगा यहाँ पे साइन आएगा, क्योंकि क्षैतिज वियोजी भाग you cos alpha, ऊर्ध्वाधर वियोजी भाग होता है साइन अल्फा, तो यहाँ पे आ जाएगा साइन अल्फा।
U sine alpha. तो टी is equal to हो जाएगा two U sine alpha upon g. तो ये फॉर्मूला है उड्डयन काल का, इसको आप याद कर लीजिए। उड्डयन काल T U T capital T is equal to two U sine alpha upon g. अब इसी तरह से आप देखिए परास, परास निकालने के लिए कोई क्षैतिज वेग तो अपरिवर्तित रहता है, तो परास आर बराबर हो जाएगी क्षैतिज वेग इंटू दूरी, यानी कि क्षैतिज दिशा में गति लेंगे हम तो ये होगा एच इज इक्वल टू, मैं यही निकाल देता हूँ, H is equal to U T plus के हाफ एफ टी स्क्वायर से। अब देखिए क्षैतिज दिशा में क्या होता है, आर इसकी जगह तो आर आ जाएगा और दूरी वाली यू की जगह you cos alpha और टी की जगह उड्डयन काल, और त्वरण क्षैतिज दिशा में शून्य होता है, तो परास हो जाएगी R is equal to U cos alpha और टी की जगह ये लगा देंगे हम two U sine alpha upon g. जब हम इसे सोल्व करेंगे तो ये फॉर्मूला निकल के आ जाएगा। चलिए मैं नेक्स्ट पेज पर बता देता हूँ। तो देखिए परास निकालने के लिए, परास का मतलब है ओ से बी तक की दूरी, तो इसे निकालने के लिए आर के एस के स्थान पर तो हो जाएगा आर और यू क्षैतिज वेग you cos alpha और टी की जगह उड्डयन काल, क्योंकि ओ से बी तक जितना भी समय लगता है वो टी आएगा। अब चूंकि क्षैतिज दिशा में त्वरण शून्य होता है तो इतना जो पोर्शन है वो जीरो हो जाएगा। तो यहाँ से हमें टी निकालना, तो capital T is equal to हो जाएगा आर निकालना आर, तो यहाँ पर टी की जगह जो वैल्यू हमने अभी निकाली थी वो रख देंगे you cos alpha और उड्डयन काल कितना था two U sine alpha upon g. तो इसे हम सॉल्व कर लेंगे तो परास का फॉर्मूला निकल के आ जाएगा। तो ये हो जाएगा you square, ये हो जाएगा two sine alpha cos alpha, ये होता है फॉर्मूला साइन टू अल्फा का, यानी कि sine two alpha upon g. तो परास का फॉर्मूला हो गया U square sine two alpha upon g. तो यहीं पे एक होती है मैक्सिमम परास यानी महत्तम परास, इसे बोलते हैं आर एम ए एक्स। तो परास मैक्सिमम कब होगी, जब ये एंगल साइन टू अल्फा की वैल्यू महत्तम हो, और हम जानते हैं साइन की जो मैक्सिमम वैल्यू होती है वो वन होती है, यानी कि sine two alpha is equal to one हो तो ये परास मैक्सिमम हो जाएगी। और मैक्सिमम परास कितनी हो जाएगी, यू स्क्वायर अपॉन जी। तो मैक्सिमम परास के लिए फॉर्मूला है यू स्क्वायर अपॉन जी, तो इसको भी आप याद कर लें। और यहाँ से अगर हम सॉल्व करें तो साइन टू अल्फा वन जो होती है वो साइन नाइन्टी की वैल्यू होती है, तो यहाँ से two alpha is equal to ninety यानी alpha is equal to forty five, यानी मैक्सिमम परास प्राप्त करने के लिए पैंतालीस अंश के कोण पर पिंड को हमें फेंकना पड़ेगा। तो परास हो गई U square sine two alpha upon g और मैक्सिमम परास हो गई यू स्क्वायर अपॉन जी।
देखिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण स्टेटमेंट है, आपको डायरेक्ट क्वेश्चन ठीक करने में काम आएगा। दिए हुए परास के लिए प्रक्षेप दिशाएं याद करना। किसी दिए हुए प्रक्षेप वेग से किसी प्रक्षेप के फेंकने की दो दिशाएं होती हैं जिसमें प्रक्षेप कोण का परास एक ही होता है। ये दोनों दिशाएं महत्तम परास के लिए फेंकी जाने वाली दिशाओं से समान कोण बनाती हैं। कहने का मतलब ये है कि अगर हम हम किसी पिंड को फेंकें इस तरह से ऐसे, ठीक है, तो अगर हम किसी पिंड में फेंकते हैं यानी आर जो परास है वो दो तरीके से फेंक मिलेगी। कैसे मिलेगी? अगर हम इस जैसे मान लीजिए कोई एंगल ये यू वेग से फेंका गया और ये 45 अंश के कोण पर जो फेंका जाएगा उससे और ऐसे करके, यानी कि दोनों दिशाओं में अगर हम फेंकें, इससे जो मैक्सिमम मैक्सिमम परास वाला एंगल है यानी 45 अंश का जो कोण है उससे अल्फा दिशा में फेंकेंगे तो भी आर ही प्राप्त होगी, और यहाँ से अल्फा दिशा में अगर हम पिंड फेंकेंगे तो भी आर ही प्राप्त होगी। यही बात यहाँ कह रहे थे कि मैक्सिमम ये लिखा दिए हुए प्रक्षेप वेग से किसी प्रक्षेप के फेंकने की दो दिशाएं होती हैं, यानी एक ही परास आर प्राप्त करने की दो दिशाएं होती हैं। कौन कौन सी होती हैं? प्रक्षेप कण का परास एक ही होता है, ये दोनों दिशाएं महत्तम परास के लिए फेंकी जाने वाली दिशा से समान कोण बनाती हैं। और ये दोनों दिशाएं कौन सी होंगी? जो महत्तम दिशा यानी महत्तम परास, महत्तम परास कितने पे फेंकी जाती है? 45 अंश के एंगल पे। और इस एंगल से अल्फा कम एंगल पे फेंकोगे तो भी आर मिलेगा, और इस एंगल से अल्फा ज़्यादा एंगल पे फेंकोगे तो भी आपको आर ही मिलेगा। एक और इसका स्टेटमेंट है, ऐसा भी हो सकता है कि हम ये कैसे फेंकें तो भी आर मिलेगा, यानी कि क्षितिज से अल्फा एंगल पे फेंकें और ऊर्ध्वाधर से अल्फा एंगल पे फेंकें ऐसे करके तो भी आर ही मिलेगा। तो ये भी स्टेटमेंट है कि अगर हम क्षितिज से अल्फा एंगल पे फेंकते हैं और ऊर्ध्वाधर से अल्फा एंगल पे फेंकें तो पिंड एक ही परास प्राप्त करेगा। दूसरा स्टेटमेंट एक ये भी है कि अगर हम 45 अंश के एंगल से कुछ कम एंगल पे फेंकें, जितने मान लीजिए 45 से 30 अंश के नीचे एंगल पे फेंकें या 45 से ऊपर की ओर 30 अंश के एंगल पे फेंकें तो भी आर ही प्राप्त होता है। तो इसके हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए कुल मिला के छह फॉर्मूले हो गए। अगर हमें दिए गए समय पश्चात पिंड का वेग निकालना तो ये फॉर्मूला आएंगे you square minus के two u g t sine alpha plus के जी स्क्वायर टी स्क्वायर, और दिशा होगी u sine alpha minus g t upon u cos alpha. और दी गई ऊंचाई पर निकालना तो वेग का फॉर्मूला ये होगा, दिशा का ये होगा। उड्डयन काल का हो गया two u sine alpha upon g, परास का u square sine two alpha upon g, maximum परास के लिए you square upon जी यानी साइन टू अल्फा का वन हो जाएगा, और हाइट के लिए u square sine square alpha upon two g, ये महत्तम ऊंचाई के लिए फॉर्मूला है। और दिशा निकालनी है महत्तम परास के लिए जो डायरेक्शन होगी वो alpha is equal to forty five. तो ये फॉर्मूले तो इन पर आधारित पहले जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हम देख लेते हैं।
देखिए क्वेश्चन है, एक बंदूक से गोली इतने मीटर प्रति सेकंड के वेग से क्षैतिज दिशा में, यानी कि u बराबर दिया हुआ हमें उनतालीस पॉइंट टू मीटर प्रति सेकंड, क्षैतिज दिशा में तीस अंश के कोण पर, यानी कि अल्फा बराबर तीस अंश। गोली महत्तम ऊंचाई, एक तो मैक्सिमम हाइट निकालनी यानी एच निकालना, परास आर निकालना है और उड्डयन काल ज्ञात किया टी निकालना, यानी तीनों चीज़ें निकालनी। तो इस सबके फॉर्मूले लगाने हैं बस केवल। तो हम जानते हैं महत्तम ऊंचाई का फॉर्मूला होता है H U square sine square alpha upon two G. अब यहाँ पे वैल्यू रख देंगे, यू के स्थान पे कितना है उनतालीस पॉइंट टू, दो बार लिख देंगे इसको उनतालीस पॉइंट टू, अल्फा की जगह तीस अंश है, साइन स्क्वायर तीस अंश अपॉन टू जी, जी की जगह नाइन पॉइंट एट। तो इसे काट देंगे, देखिए चार बार कट जाएगा ये, और ये दो दूनी चार। साइन तीस की वैल्यू होती है वन अपॉन टू, और वन अपॉन टू का स्क्वायर करेंगे तो वन अपॉन फोर, दो से इसको काटेंगे तो ये आ जाएगा आंसर दो एकम दो, दो नौ अट्ठारह, दो छः बारह, उन्नीस पॉइंट छः मीटर। ठीक है, अब उसके बाद हमें निकालनी है परास। तो परास के लिए फॉर्मूला होता है R is equal to U square sine two alpha upon G, ये फॉर्मूला। अब देखिए यू की जगह ये रखना उनतालीस पॉइंट टू इंटू उनतालीस पॉइंट टू और साइन टू अल्फा यानी कि साइन साठ हो जाएगा, साइन साठ अपॉन जी की जगह वही रखेंगे नाइन पॉइंट एट, इसको डिवाइड कर देंगे चार बार। साइन साठ की वैल्यू होती है रूट थ्री अपॉन टू, तो इसको root three upon two, two से ही काट जाएगा दो, दो से गुणा कर देंगे इसको, दो से गुणा करेंगे तो आएगा दो दूनी चार, दो नौ अट्ठारह और दो तीन छः एक सात, रूट थ्री, ये आ गया मीटर। ठीक है, इस तरह से उड्डयन काल निकाल सकते हैं। उड्डयन काल के लिए फॉर्मूला है, यहाँ निकाल देते हैं। उड्डयन काल का फॉर्मूला है T is equal to U two U sine alpha, two U sine alpha upon G, ये उड्डयन काल का फॉर्मूला है। तो टू ऐसे रहेगा, यू की जगह उनतालीस पॉइंट टू और अल्फा की जगह साइन तीस अपॉन जी की जगह नाइन पॉइंट एट, तो ये चार पर कट गया, साइन तीस ये इससे कैंसिल हो जाएगा, उड्डयन काल आ जाएगा चार सेकेंड, ये इसका आंसर हो गया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
यहाँ पर देखिए नेक्स्ट एग्जाम्पल है, यदि कोई मनुष्य एक पत्थर को अधिकतम इतने मीटर की दूरी तक फेंक सकता है, यानी कि ये जो दे रखी है हमें आर मैक्सिमम दे रखी है, यानी मैक्सिमम परास दे रखी है 196। कभी भी कैपेसिटी दिखाएं तो इसका मतलब मैक्सिमम परास है, इतने मीटर दूरी तक फेंक सकता है। ज्ञात कीजिए पत्थर कितनी देर तक हवा में रहेगा, यानी कि उड्डयन काल हमसे पूछा है, और कितनी ऊंचाई तक जाएगा और हाइट पूछी है। तो उड्डयन काल और हाइट निकालने के लिए हमें चाहिए एंगल और प्रक्षेप वेग। ना तो अभी हमें एंगल मालूम है ना ही प्रक्षेप मालूम है, लेकिन हम एक बात जानते हैं, जब भी परास मैक्सिमम दे रखी है तो इसका मतलब यहाँ पे जो एंगल है, प्रक्षेप कोण है, वो 45 अंश का है। लीजिए एक तो बात मालूम हो गई। अब हमें प्रक्षेप वेग और चाहिए। प्रक्षेप वेग निकाल निकालने के लिए हम आर मैक्सिमम का फॉर्मूला लगा देते हैं। आर मैक्सिमम का फॉर्मूला होता है you square upon जी, और इसकी जगह कितना है 196 you square upon जी। तो यहाँ से देखिए you square निकाल लेते हैं, you square हो जाएगा 196 जी। तो you square ऐसे ही रहने देते हैं हम। अब क्या निकालना हमें उड्डयन काल निकालना है। तो उड्डयन काल का फॉर्मूला होता है T is equal to two U sine alpha upon G. अब यहाँ पर देखिए टू ऐसे ही रहेगा, यू के स्थान पे ये लिखा देंगे under root one ninety six G upon G, और यहाँ पर आ जाएगा साइन अल्फा, अल्फा की जगह है 45 अंश। आप इसको सॉल्व कर लेंगे, आंसर हमारा आ जाएगा। तो इसे अंडर रूट बार काट देंगे, जी की जगह 9.8 रख के इसको हम सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये कैलकुलेशन कर दिया, नाइन पॉइंट पॉइंट हटा के यहाँ पे जीरो बढ़ा दिया, इससे कट गया दो बार जीरो हो गया। अब ये दो से काट देंगे दस आ जाएगा, दस कट के ये आ गया टू रूट टेन सेकेंड। अब निकालना हम हाइट निकालनी है, तो हाइट के लिए फिर फॉर्मूला लगाएंगे U square sine square alpha upon two G. तो you square की जगह हम ऐसे लग देते हैं वन नाइन्टी सिक्स जी, और साइन अल्फा की जगह पैंतालीस, पैंतालीस अपॉन टू जी, जी से जी कैंसिल हो जाएगा। साइन पैंतालीस की value one upon root two यानी दो, चार से इसको काट देंगे तो चार चौक सोलह और चार चौक सोलह, ये हो जाएगा चार नम छत्तीस, यानी उनचास सेकेंड, उनचास मीटर। तो ऊंचाई आ जाएगी उनचास मीटर, ये आएगा। वो अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक क्वेश्चन देख लेते हैं, एक कण का वेग, वेग एक कण वेग से, एक कण यू वेग से, एक कण यू वेग से इस प्रकार फेंका जाता है कि क्षैतिज समतल पर परास महत्तम ऊंचाई का दुगना है, यानी कि आर जो है परास महत्तम ऊंचाई का दुगना है, ऐसे दे रखा, परास महत्तम ऊंचाई का दुगना है। तो सिद्ध करो कि परास ये होना चाहिए। आर की वैल्यू हमें निकालनी है इसे, तो इसे करने के लिए आर हमें कितना दे रखा, महत्तम ऊंचाई का दुगना। तो यहाँ से पहले हम एंगल निकाल लेते हैं, तो आर के स्थान पर लगाएंगे हम U square sine two alpha upon G, और ऊंचाई क्या होती है, U square sine square alpha upon G, U square sine square alpha upon two G. अब देखिए इसे सॉल्व करके हम यहाँ से एंगल निकाल लेंगे, तो यू स्क्वायर से यू स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, जी से जी और दो से दो। साइन टू अल्फा का फॉर्मूला खोल देंगे, two sine alpha cos alpha, और यहाँ है साइन स्क्वायर अल्फा, तो ये इसे कैंसिल हो जाएगा, तो tan alpha is equal to हो जाएगा टू। ठीक है, tan alpha is equal to कितना आ गया, टू आ गया। तो यहाँ से हम छोटा सा ट्रायंगल बना लेते हैं, यानी कि टू अपॉन वन, इसका जो अगर हम कर्ण निकालेंगे वो आ जाएगा पाँच। अब हमें क्या निकालना है इसका, हमें जो भी चाहिएगा वो हम यहाँ पर रख लेंगे। ठीक है, तो हमें जो निकालनी परास निकालनी है, तो परास का फॉर्मूला है आर बराबर U square sine two alpha upon G. अब यू के स्थान पे तो यू ही रहेगा, जी के स्थान पे जी रहेगा। अब एंगल साइन टू अल्फा कितना होता है, two sine alpha into cos alpha. अब साइन अल्फा कैसे निकालेंगे, साइन अल्फा निकालने के लिए लंब बटे कर्ण यानी perpendicular upon hypotenuse two upon root five, cos alpha आधार बटे कर्ण वन अपॉन रूट फाइव। तो इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा सॉल्व होके, दो दूनी चार, यानी कि four U square upon root five की राइट फाइव से करेंगे तो फाइव जी, ये इसका आंसर आ गया, यानी five four U square upon five G. तो यहाँ पर देखिए मैंने इसका सभी फॉर्मूले और उनका बेसिक कंसेप्ट और कुछ क्वेश्चन करा दिए हैं। इससे अगले पार्ट में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे वो सारे क्वेश्चन हम यहाँ पर करा देंगे। अगर आपको इसके सो, इसके सॉल्यूशन का pdf चाहिए तो आप हमारे telegram चैनल से जुड़ सकते हैं। telegram चैनल का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। अगले वीडियो तक के लिए आप हमारे चैनल बने रहें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।